Welcome to my YouTube channel my dear students. हम जैसा कि आपको बताएँ कि हम एग्ज़ाम का मॉडल पेपर सॉल्व कर रहे हैं, उस मॉडल पेपर में आज Set2 सॉल्व करने वाले हैं। 2021 से 22 के सेशन के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब जो जैक बोर्ड प्रोवाइड कराया है उसका सॉल्व करेंगे। इसमें हम Set1 सॉल्व करके अपलोड कर चुके हैं, अगर आप नहीं देखे हो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। Set2 आज सॉल्व करेंगे और टाइम टू टाइम इसमें हम आगे और भी वीडियो अपलोड करने वाले हैं। तो Set2 के बाद Set3, Set4, Set5, पांच सेट है, पांचों को अपलोड करेंगे। तो जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। इस तरह का आपको वीडियो यहाँ पे हम प्रोवाइड कराते रहेंगे। और यकीन मानिए आप पांचों सेट अगर सॉल्व करके पांचों वीडियो देखते हो तो डेफिनेटली आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाने वाला है। और पांचों सेट का क्वेश्चन सारा प्रैक्टिस कर लीजिए। जिनको इसका नोट्स चाहिए रिटर्न, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर मेरा दिया हुआ है, वहाँ से आप व्हाट्सएप करिए, हमको इसका प्रोवाइड करवा देंगे, हम आपको व्हाट्सएप पे सेंड कर देंगे। तो इसमें देखिए तीन सेक्शन में क्वेश्चन है। जो सेक्शन 1 है वो 1 टू लेके 7 तक, ये शॉर्ट क्वेश्चन वाला है, एक एक नंबर वाला है। उसमें पहला क्वेश्चन है unit of rate constant of a zero order reaction. Zero order reaction का रेट कांस्टेंट क्या होता है? तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन का rate constant mole पर लीटर पर सेकंड होता है। नेक्स्ट डिफाइन करना है एड्सॉर्प्शन, तो एड्सॉर्प्शन डिफाइन कर दिया गया एक लाइन का छोटा सा डेफिनेशन है। तीसरा नंबर क्वेश्चन है कोऑर्डिनेशन नंबर बताना है प्लैटिनम का इस कॉम्प्लेक्स के लिए। इस कॉम्प्लेक्स का कोऑर्डिनेशन नंबर प्लैटिनम कैसे निकालेंगे? एन एच थ्री ये एक ही इलेक्ट्रॉन पे डोनेट करता है, एक बॉन्ड बनाता है। सी एल एक ही बॉन्ड बनाएगा, एन ओ टू भी एक ही बॉन्ड बनाएगा, तो एक बॉन्ड ये, एक बॉन्ड ये, दो बॉन्ड मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर 2। एक एन एच थ्री एक बॉन्ड, दो एन एच थ्री दो बॉन्ड, मतलब दो बॉन्ड एन एच थ्री बनाएगा, दो बॉन्ड ये दोनों बनाएगा, चार बॉन्ड। प्लैटिनम को चार बॉन्ड चार इलेक्ट्रॉन पे डोनेट करेगा ये सभी लिगेंड, मतलब प्लैटिनम का कोऑर्डिनेशन नंबर 4 हो जाएगा। इस तरीके से ये क्वेश्चन बन जाएगा। ये कंपाउंड है, इस कंपाउंड का यूपीएससी नेम लिखने बोला है, तो यूपीएससी नेम में ये जो कंपाउंड है यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ है, एच भी छुपा हुआ है तो एल्डिहाइड है, और ओ एच है, अल्कोहल है, एल्डिहाइड सीनियर है, इसको सीनियर मानेंगे, ओ एच बन जाएगा प्रीफिक्स। नंबरिंग एल्डिहाइड की तरफ से, तो 1 2 3 4 5 6, 6 कार्बन का चेन है, 4 पर हाइड्रोक्सी है, 5 पर मिथाइल, एक कार्बन का मिथाइल, तो methyl comes from H, hydroxy from H, तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में एच पहले आता है तो पहले एच वाला लिखेंगे, तो लिखेंगे 4 पर हाइड्रोक्सी, 5 पर मिथाइल, छः कार्बन का चेन है तो हेक्स, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन, और वन पर अल है तो वन आप लिख भी सकते हो नहीं भी लिख सकते हो, हेक्सेनल। इस तरीके से इसका नाम हो जाएगा। नेक्स्ट बोल रहा है example of aldo hexose. Aldo hexose कहने का मतलब होगा एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप वाला, और हेक्सोज कहने का मतलब छः कार्बन वाला। तो छः कार्बन वाला बायोमोलिक्यूल्स का एग्जाम्पल है ग्लूकोज। सिक्स कार्बन है, one two three four five six, उसमें एल्डिहाइड है तो एल्डो बन गया, छः कार्बन है तो हेक्सोज बन गया। इसका एग्जाम्पल बोला था, एग्जाम्पल बता दिए, स्ट्रक्चर भी दे दिए। नेक्स्ट है monomer of natural rubber. Natural rubber का मोनोमर का नाम होता है आइसोप्रीन, उसका स्ट्रक्चर ये होता है। एंटीपायरेटिक का एग्जाम्पल, एक एंटीपायरेटिक है पैरासीटामोल, जनरली हम लोग फीवर के टाइम में खा लेते हैं पैरासीटामोल, वही है। दूसरा क्वेश्चन है सेक्शन टू के, सेक्शन बी से, तो सेक्शन बी आठ नंबर स्टार्ट होता है, difference between order and molecularity. तो ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी में ये इतना डिफरेंस हम लिखे हुए हैं, तो अगर आपको नोट्स लीजिएगा, व्हाट्सएप पे मैसेज करिएगा तो हम नोट्स दे देंगे। तो आपको एक मिनट, जनरेटर चलने वाला है, वेट करिए। लाइट चला गया था तो जनरेटर चलाने के लिए ठीक है। अब अब आते हैं तो ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी में जो रिएक्शन चल रहा था और ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी का जो डिफरेंस चल रहा था वो डिफरेंस इस तरीके से यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आप इस डिफरेंस को चाहिए तो कमेंट में यस लिख दीजिए या फिर डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज करिए, आपको दे देंगे। नाइन नंबर का क्वेश्चन है लायोफिलिक सॉल्ट्स डिफाइन करिए, लायोफोबिक सॉल्ट्स डिफाइन करिए। तो लायोफिलिक सॉल्ट्स एग्जाम्पल के साथ डिफाइन करना है तो डिफाइन कर दिए। ऐसा एग्जाम्पल प्रोटीन प्लस वाटर या स्टार प्लस वाटर, इस तरीके का। Lyophobic salts, lyophobic salts define किया हुआ है, सल्फर प्लस वाटर एग्जाम्पल है, या गोल्ड का पाउडर प्लस वाटर, ये भी है। टेन नंबर क्वेश्चन है, टेन नंबर क्वेश्चन में कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का नाम दिया हुआ है, नाम है, और इसको बोल रहा है कि इसका I U P S C formula बताइए। तो नाम क्या, टेट्राअमीन, मतलब चार एन एच थ्री है। एक्वा क्लोरिडो, तो एक्वा वाटर भी है, क्लोरिडो क्लोरीन भी है, तो चार एन एच थ्री, एक वाटर एक क्लोरीन, कोबाल्ट है, कोबाल्ट कर दिए। कोबाल्ट थ्री मतलब कोबाल्ट पे तीन चार्ज है, तो इस पर देखिए चार्ज जीरो, इस पर चार्ज जीरो, एक सी एल पे चार्ज एक माइनस, कोबाल्ट पे लिखा हुआ है three plus, three plus one minus, इस पूरे कॉम्प्लेक्स पे चार्ज हो गया प्लस टू। अगर इस पूरे कॉम्प्लेक्स पे चार्ज प्लस टू है तो अनायन भी माइनस टू होना चाहिए। अनायन माइनस टू कैसे होगा, तो क-, अनायन यहाँ पे क्लोराइड है, एक क्लोरीन पे एक माइनस, दो माइनस के लिए दो क्लोरीन लगा दिए, फॉर्मूला बन गया। नेक्स्ट है टेट्रा कार्बोनिल निकेल, ये जीरो चार्ज वाला है, तो कार्बोनिल टेट्रा कार्बोनिल चार सी ओ निकेल एन आई बन गया। पोटेशियम ट्राईऑक्सालेटो क्रोमेट, क्रोमेट होता है सी आर, क्रोमियम हो गया। ट्राई ऑक्सीलेटो तो C two O four two minus को ऑक्सीलेटो कहते हैं। तीन है तो ट्राई है तो तीन लगा दिए। एक सी टू ओ फोर पे दो माइनस है, तीन सी टू ओ फोर पे सिक्स माइनस, इस पूरे पे सिक्स माइनस है। क्रोमियम पे, क्रोमियम पे थ्री प्लस है तो ये थ्री प्लस ये सिक्स माइनस, इस पूरे कॉम्प्लेक्स पे चार्ज आ गया थ्री माइनस का। अगर ये पूरा कॉम्प्लेक्स पे थ्री माइनस का चार्ज है तो प्लस में भी थ्री प्लस होना चाहिए। अब एक पोटेशियम पे एक प्लस है तो तीन पोटेशियम ले लिए, थ्री प्लस बन गया, थ्री प्लस ये three minus, net charge zero, neutral complex salt बन गया। इस तरीके से इस कॉम्प्लेक्स का स्ट्रक्चर फॉर्मूला ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंक्रीजिंग बॉइलिंग पॉइंट में सेट कर दीजिए अमीन्स को और अल्कोहल को। तो आपको पता होना चाहिए आइसोमेरिक अमीन्स में, ये सब थ्योरी क्लास में पढ़ाया जाता है, आइसोमेरिक अमीन्स में हायर डिग्री वाला अमीन का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। ये एन एच थ्री से एन नाइट्रोजन से दो सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, दो कार्बन चेन जुड़ा हुआ है, तो ये टू डिग्री अमीन है, ये वन डिग्री अमीन है और ये अल्कोहल है। अल्कोहल का इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, वन हाइड्रोजन बॉन्ड ज़्यादा होता है इसका स्ट्रॉन्ग, इसीलिए इसका अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा अमीन से। और अमीन में भी किसका ज़्यादा होगा, तो वन डिग्री का ज़्यादा होगा, टू डिग्री का कम, और थ्री डिग्री का और कम। इंक्रीजिंग ऑर्डर में सेट कर दिए। उसी तरीके से सॉल्युबिलिटी इन वाटर पूछ रहा है कि पानी में कौन सा कंपाउंड ज़्यादा सॉल्युबल होगा। तो आपको बता दें अमीन्स में जितना बड़ा कार्बन चेन जोड़ते जाइएगा उतना सॉल्युबिलिटी कम होता जाएगा, जितना छोटा कार्बन चेन है उतना सॉल्युबिलिटी ज़्यादा। तो दो ही कार्बन का चेन है, high solubility. C two H five two times है, फोर कार्बन का चेन बन गया, हाइड्रोफोबिक टेंडेंसी बढ़ जाएगा, पानी में सॉल्व नहीं हो पाएगा, डिजॉल्व नहीं हो पाएगा अच्छे से। सी सिक्स एच फाइव तो बेंजीन छः कार्बन हो गया और अच्छे से डिजॉल्व नहीं हो पाएगा, तो सॉल्युबिलिटी इसका कम, इससे ज़्यादा, इसका और ज़्यादा। ये क्वेश्चन नंबर इलेवन था। इलेवन के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ट्वेल्व नंबर थ्योरेटिकल पार्ट है। डिफरेंस बोल रहा है डीएनए और आरएनए में डिफरेंस। देखिए हम तो ज़्यादा डिफरेंस लिख दिए हैं, जितना डिफरेंस बोला है उस हिसाब से हम ज़्यादा ही डिफरेंस लिख दिए हैं, तो ये आप डिफरेंस याद कर सकते हो, नोट्स में लिखा हुआ पूरे तरीके से। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है एडिशन पॉलीमराइजेशन और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन, इनको बताना है। तो एडिशन पॉलीमराइजेशन कहने का क्या मतलब होगा, ये लिखा हुआ है एडिशन पॉलीमराइजेशन इसको कहते हैं जहाँ पर मॉलिक्यूल सिंपली ऐड हो जाता है और कोई चीज़ एलिमिनेट नहीं होता है। उसका एग्जांपल सिंपली पॉलीथीन है, इथीन से बन जाता है पॉलीथीन। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन जहाँ पर कोई चीज़ एलिमिनेट होगा, जैसे वाटर का मॉलिक्यूल एलिमिनेट हो जाए या एच सी एल एलिमिनेट हो जाए। नाइलॉन सिक्स सिक्स एग्जाम्पल लेके यहाँ पे समझा दिए।
इसका ओ OH, इसका एच वाटर बन के बाहर निकल जाता है और ये दोनों चीज़ जुड़ जाता है, बनाता है ये लिंकेज। ये लिंकेज को कहते हैं अमाइड लिंकेज। तो एक तरीके से ये पॉलीअमाइड है। पॉलीअमाइड में पॉलीअमाइड का एग्जाम्पल है नाइलॉन सिक्स सिक्स। दूसरा एंटा एसिड्स पर notes, antacids, short notes on antacids और डिसइनफेक्टेंट्स। तो एंटा एसिड और डिसइनफेक्टेंट पे शॉर्ट नोट्स है, आप इसको याद कर लीजिए। एग्जाम का सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पांचों सेट अगर आप कर लेते हो तो डेफिनेटली आपका ये एग्जाम बहुत अच्छा जाने वाला है। नाउ नेक्स्ट इसके बाद आते हैं सेक्शन सी। सेक्शन सी में ये न्यूमेरिकल है केमिकल काइनेटिक्स का, रेट लॉ पर है। एक रेट लॉ, एक, एक रेट एक्सप्रेशन दिया हुआ है, ए और बी रिएक्ट कर रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है। रेट एक्सप्रेशन है R equal to K A to the power one, मतलब ए का फर्स्ट ऑर्डर है, बी टू द पावर जीरो मतलब बी जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। बी का ऑर्डर जीरो है मतलब बी एक स्यूडो मॉलिक्यूल है, तो B to the power zero one हो जाएगा। तो रेट एक्सप्रेशन सिर्फ आने वाला ये R equal to K A. अब इसको सॉल्व अगर करेंगे तो कैसे करेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है, मतलब इसका रेट बी पे डिपेंड ही नहीं करेगा, तो बी के क्वान्टिटी से कोई मतलब ही नहीं है, सिर्फ हमको ए के क्वान्टिटी से मतलब है। तो ए का क्वान्टिटी हमको यहाँ फिल करना पड़ेगा कितना होगा, तो उसके लिए पहले रेट कांस्टेंट के निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे, पहला ऑब्जर्वेशन से देखते हैं। फर्स्ट ऑब्जर्वेशन में आर का वैल्यू कितना कह रहा है, पहले ऑब्जर्वेशन।
सी एल ओ थ्री का स्ट्रक्चर ऐसा। Next H V Z reaction. H V Z reaction का फुल फॉर्म है हेल वोल्हार्ड जेलेंस्की रिएक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको अच्छे से याद रखिए। अल्फा कार्बन पर हैलोजन ग्रुप आके जुड़ जाता है और जो हैलोजन है वो क्लोरीन या फिर ब्रोमीन रहता है। रिएक्शन इनके प्रेजेंस में होता है। कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आता है, what happens when, uh, carboxylic acid reacts with X two in presence of red phosphorus. तो ये बनेगा, कैसे बनता है, इसका एच, एक एच हटा दीजिए, उसके जगह पे एच एक्स लगा दीजिए, एक एच हटाएँ एक एक्स लगा दीजिए। कहाँ पर, कार्बोक्सिलिक एसिड से जस्ट लिंक्ड वाले कार्बन का, अल्फा कार्बन का, इसको अल्फा कार्बन कहेंगे, अल्फा हाइड्रोजन हटाइए, एक्स लगा दीजिए, बन गया रिएक्शन। इसी को लैंग्वेज में रिएक्ट लिख देंगे, बन जाएगा H V Z reaction. Esterification reaction, तो स्टेरिफिकेशन रिएक्शन में क्या करते हैं, स्टेरिफिकेशन रिएक्शन में फॉर्मेशन ऑफ एस्टर होता है। कई तरीके से एस्टर फॉर्म होता है, लेकिन जो बेसिक है वो है कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल का रिएक्शन। कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल को रिएक्ट कराते हैं एसिड के प्रेजेंस में, तो इसका ओ एच, कार्बोक्सिलिक एसिड का ओ एच, अल्कोहल का एच, वाटर बन के बाहर निकल जाएगा, ये और ये दोनों जुड़ जाएगा, बना देगा ईस्टर फंक्शनल ग्रुप और एक स्वीट स्मेल, मीठा मीठा खुशबू मिलेगा, समझ में आ जाएगा कि ईस्टर फॉर्म हो गया है। नेक्स्ट तीसरा में क्लेमेंसन रिडक्शन। क्लेमेंसन रिडक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी नोट्स आप याद रखिए। एल्डिहाइड्स में एक एल्डिहाइड है, जिंक अमलगम पे एच सी एल के प्रेजेंस में रिएक्शन करवाएँगे तो एल्डिहाइड ग्रुप रिड्यूस हो जाता है और सी एच टू बनाता है, और एच पहले से है तो ये सी एच टू और एच मिलकर क्या बना देगा, सी एच थ्री। रिएक्शन याद रखिए। मतलब अगर मान लीजिए इथेनॉल लेते हैं तो इथेनॉल इथेन बनाएगा, प्रोपेनल प्रोपेन बनाएगा, इस तरीके से इसका यूज करते हैं क्लेमेंसन रिडक्शन का। नेक्स्ट है कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन। इस रिएक्शन को कंप्लीट करना है आपको, तो हम तो कई रिएक्शन कंप्लीट करके छोड़ दिए, इस रिएक्शन को नहीं किए क्योंकि इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। कार्बाइल अमीन रिएक्शन नाम है इसका, इसका हम शॉर्ट्स भी बनाए हुए हैं, मेरे चैनल में आपको इसका शॉर्ट भी मिल जाएगा, वहाँ भी आप देख सकते हो। कार्बाइल अमीन रिएक्शन में क्या होता है, एक यहाँ पे बेंजीन से दिखाया है, तो एनिलीन है, aniline C H C L three chloroform से रिएक्ट कर रहा है अल्कोहलिक के ओ एच के प्रेजेंस में। तो इस तरीके से अगर आप लिख के रखोगे तो याद रखना आसान है। तीन के सी एल बाहर कर दीजिए और यहाँ एक एच, दो एच और एक एच, तीन एच, एक एच, एक ओ एच, एक वाटर बनाएगा, तो three H, three O H, three water बनाएगा, तो थ्री वाटर मॉलिक्यूल इस तरीके से आप बाहर निकाल दीजिए, प्लस साथ साथ थ्री के सी एल भी तो बाहर निकल रहा है, थ्री के सी एल बाहर निकाल दीजिए। और बच क्या किया, बेंजीन में एन, इस बेंजीन में जो एन बचा हुआ है उस एन से सी को जोड़ दीजिए, इस सी को, इस सी को यहाँ जोड़ दीजिए, ये कहलाएगा अमीन, ये कहलाएगा कार्बाइल, कार्बाइल अमीन। तो कार्बाइल अमीन रिएक्शन कहते हैं इसको। यहाँ पे आर भी हो सकता है, सी टू एच फाइव भी हो सकता है, सी एच थ्री भी हो सकता है, अल्काइल ग्रुप भी हो सकता है, तो भी रिएक्शन हो जाएगा। दूसरा है कि क्या होता है जब एनिलीन को रिएक्ट कराते हैं कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड से, तो बनाता है एनिलीनियम हाइड्रोजन सल्फेट। अगर उसको हीट कर देते हैं तो फिर पारा पोजीशन पे सल्फोनिक एसिड जुड़ जाता है अमीनो, तो इसका नाम हो जाता है para amino benzene sulphonic acid. और ये बेसिक एंड है क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन पे डोनर है, और ये एसिडिक एंड है क्योंकि एच प्लस रिलीज करना चाहता है। तो एसिडिक एंड और बेसिक एंड आपस में रिएक्ट करता रहता है और इस तरीके से एक आयनिक फॉर्म बनाता है, और ये रिएक्शन रिवर्सिबल होता है। इस आयनिक फॉर्म को ज्विटर आयन कहते हैं। तो कई बार क्वेश्चन तो ज्विटर आयन क्या है, तो ज्विटर आयन ये होता है। तो ज्विटर आयन कई बार एग्जाम में आ भी चुका है, इंपॉर्टेंट है ज्विटर आयन भी। हालांकि अभी तक हमको ऐसा नहीं मिला है कि ज्विटर आयन पर डायरेक्ट क्वेश्चन हो मॉडल पेपर में, लेकिन ज्विटर आयन भी एग्जाम में आ चुका है कई बार। एनिलीन का reaction bromine aqueous, aqueous bromine से, ब्रोमीन वाटर भी कहते हैं इसको, रिएक्शन में ब्रोमीन वाटर भी लिख सकता है। क्या होगा, सारा ऑर्थो सारा पारा पोजिशन में ब्रोमीन लगा दीजिए तो two four six tri bromo aniline compound बन जाएगा। एनिलीन का रिएक्शन एनहाइड्राइड से, तो एसिटिक एनहाइड्राइड से रिएक्शन करवाएंगे तो कंपाउंड क्या मिलेगा, इसका एक एच, इसका C H three C O O, इनको मिला करके आप बाहर निकाल दीजिए, C H three C O O H ये बाहर कर दीजिए, इस सी को एन एच के पास जोड़ दीजिए, तो एन एच सी को ओ जोड़ दिए, ये जो कंपाउंड बना ये अमाइड लिंकेज है, इसको अमाइड कहा जाएगा। कंपाउंड क्या होता है, देखिए इथेनामाइड है, ये दो कार्बन का अमाइड है और एक फिनाइल ब्रांच है वो एन से जुड़ा हुआ है, इसका नाम होगा एन फिनाइल इथेनामाइड। इस तरीके से ये रिएक्शन आप कंप्लीट कर सकते हो। नेक्स्ट है बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट का रिएक्शन। सीबीएसई में तो डायजोनियम सॉल्ट नहीं आ रहा है, जैक में लेकिन आ रहा है, स्टेट बोर्ड में आ रहा है, इसको देखते हैं। तो बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड का रिएक्शन इथेनॉल से, याद कैसे रखिए, इसका एक एच इसका सी एल बाहर कर दीजिए और इसका जो एक एच है उसको आप बेंजीन जोड़ दीजिए, क्योंकि एक्चुअल में ये सी सिक्स एच सिक्स नहीं है, ये C six H five N two C L है। तो सी सिक्स एच फाइव में इसका एक एच यहाँ जोड़ दीजिएगा तो सी सिक्स एच सिक्स बन जाएगा, मीन्स बेंजीन बन जाएगा। एन टू को अलग निकाल दीजिए, एच सी एल निकाल ही दिए। अब एक एच यहाँ से हट गया तो सी एच बन गया, तो ये सी एच ओ बन गया, तो C H three C H O aldehyde बन गया। ये रिएक्शन इस तरीके से आप कंप्लीट कर सकते हो। इस तरीके से दोनों रिएक्शन हम लोग कंप्लीट कर, पांचों रिएक्शन कंप्लीट कर लिए और ये Set2 भी कंप्लीट कर लिए। चैनल सब्सक्राइब कर जुड़ जाइए। नेक्स्ट वीडियो के लिए, हाँ आपको नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करिए। Set3 भी अपलोड करने वाले हैं बहुत जल्द। एक like and subscribe. Thank you.